आज मैं आपके लिए फिर से लाई हूँ एक असान सी दही की रेसिपी जिसे हिमाचल में रेडू या खेरू कहा जाता है इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें चाहिए हैं दही, जीरा, हल्दी, मिर्च, नमक, तेल, तीन-चार कलिया लसन की जिसको बरीगवरी काट लीजिए एक प्याज चोटा सा उसको बरीगवरी काटना है अपने और हरा धनिया गानिश के लिए आपको यह भी वेजिटेबल और मस्टर यूज कर सकते हैं मैं वेजिटेबल यूज कर रहे हूं यह थोड़ा सा गरम हो जाए मजीरा को थोड़ा सा ख्लाटर होने दीचिए हो गया है देखें अब आप इसमें डालेंगे लसन की कलिया लसन डालने के बाद इसको फुरा सा खिलाने चीए थोड़ा साथ की ब्राउन होने दीचिए बस्ता को फुरा सा का कच्छा पन चला जाए अब हम इसमें डालेंगे प्यास क्यास को बादा पकाना नहीं है इसको सिरा अब को थोड़ा सा ट्रांप्स किता है और इसको जलाना नहीं है हलका हलका साथ को भूने अब यह बून गया है जास को भी विलकुल सिन रखें आपको ग्यास को तेज दोई करना है अब हम इसमें लालेंगे हमारे मसावे आज़ा चमछ रवगी पर डालेंगे आज़ा चमछ लालेंगे नमक स्वाद अनुसार और इसको आप मिक्स कर दीज़ें अब आपको जहीं को थोड़ा सा फेटना है इसको फेट दीज़ेंगे अगर आप इसको रिलाएंगे नहीं तो यह फट जाएगा आप इसको रिलाते रहें गैस आपकी बंद है आप इसको रिलाते रहें आपको इसको रिलाते रहना है आपको गैस को सिम्पे रखना है अगर आप इसको ऐसे रिलाएंगे नहीं तो यह फट जाएगा बस आपको एक सेकिंड के लिए इसको ऐसे रिलाना है यह तियार है बन अब आपका बेडू तिहार है अब आपके चटपट बनने वाली रेशिपी आई यह देख लिजे इसकी तंसिस्टिंसी देख लिजे अब आप इसको परांठे के साथ खाई यह बहुत यमी लगता है आप इसको चावल के साथ खाईए आप इंजॉई करेंगे अगर आप इस टिश को बना के खाएंगे आपको यह दिश मेरी पसंद आए आई होगी प्लेटिंग करके भी खाते हो किता यमी लग रहा है आप इसे बनाईए जरूर बनाईएगा और खाईएगा जब आपको कुछ समझना आए तो अब प्लीज दहीं से इस डिश को बनाएं इंजॉई करें अगर आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आती है प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब मैं चानल थैंक यू सो मुच